namaskar doston, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi metro rail corporation की तरफ से जो वैकेंसी को रिवाइज किया गया है, जो एक अपडेट Delhi metro ki taraf से आया है और उसके बाद आपने जो हमें कमेंट्स किए थे कि क्या सर कट ऑफ मार्क्स बढ़ेंगे, क्या रिजल्ट दोबारा आएंगे, जिन वैकेंसी के रिजल्ट पहले आ चुके थे क्या उनके भी रिजल्ट दोबारा आएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब तक हो सकता है, साथ ही साथ ज्वाइनिंग कब होगी। तो ऐसे आपके बहुत सारे सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके सबसे पहले प्रश्न की ओर कि क्या सर कट ऑफ मार्क्स बढ़ेगा, क्या कट ऑफ मार्क्स दोबारा से जारी होंगे? तो जी हाँ दोस्तों, कट ऑफ मार्क्स दोबारा से जारी होंगे और साथ ही साथ जो कट ऑफ रहेगा वो बढ़ेगा। और कट ऑफ बढ़ने का सबसे बड़ा कारण ये है कि वैकेंसी का कम होना। एग्जाम्पल ले लेते हैं, मेंटेनेंस इलेक्ट्रीशियन की 101 पोस्ट जारी की गई थी Delhi metro ने, लेकिन उसको जब रिड्यूस कर दिया गया है तो अब पोस्ट हो गई है 30 पोस्ट। और जैसा कि आपने मेंटेनर फिटर में भी देख लिया था, मेंटेनर फिटर के लिए टोटल 18 पोस्ट जारी की गई थी और उसको रिड्यूस करके 6 पोस्ट कर दिया था, लेकिन उसके बाद उनका जो कट ऑफ मार्क्स था वो बढ़ गया था। इसी प्रकार से कुछ बाकी पोस्ट में भी होगा, जो पहले कट ऑफ मार्क्स जारी किए गए थे, अब जो कट ऑफ मार्क्स आएगा वो बढ़कर आएगा। हम नया कट ऑफ भी एनालिसिस कर रहे हैं सभी पोस्ट के लिए, और उन कट ऑफ वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों जेन्युइन अपडेट्स के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों अब आपके अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि क्या सा रिजल्ट दोबारा आएगा। डेफिनेटली दोस्तों रिजल्ट दोबारा आएगा, क्योंकि जो अब आने वाला है वो ये कंफर्म नहीं है कि क्या वो सभी पोस्ट अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, क्या जो कैटेगरी वाइज वैकेंसी जारी की गई थी उन सभी कैटेगरी को वैकेंसी मिले, क्योंकि जो वैकेंसी हम एग्जांपल मेंटेनेंस इलेक्ट्रीशियन से ही लेते हैं कि 30 पोस्ट अब माइनस कर दिए, लगभग 30 पोस्ट कर दी गई हैं मेंटेनेंस इलेक्ट्रीशियन में, बट Delhi metro ने ये क्लियर नहीं कहा है कि 30 पोस्ट किस किस कैटेगरी में डिवाइड होंगी। तो दोस्तों इस प्रकार से जो कट ऑफ रहेगा वो भी अलग अलग आएगा, साथ ही साथ रिजल्ट भी दोबारा जारी होगा और उसके बाद जो वैकेंसी टेबल है वो भी दोबारा से आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये Delhi metro ki taraf से एक एफएक्यू जारी हुआ था और उसी में ये इस प्रश्न का उत्तर है, how would selected candidate will be called for document verification and medical exam. तो जैसा कि आप यहाँ पर जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, क्योंकि अब जो रिजल्ट revised होकर आएगा वो फाइनल रिजल्ट रहेगा और इसके बाद इसमें किसी भी प्रकार की कटौती नहीं होगी। तो जो स्पेशल 30 कैंडिडेट होंगे मेंटेनेंस इलेक्ट्रीशियन के, जो लोग सिलेक्ट हो गए हैं, जिसका नाम अब दोबारा से जारी करेगा Delhi metro, उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए साथ ही साथ मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए Delhi metro by call, email या टेक्स्ट मैसेज के जरिए उन तक सूचना पहुंचाएगा है। और ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए आप Delhi metro की Official Website से जुड़े रहिए, डेली विजिट कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि Delhi metro की लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पे मिल ही जाती है, वो भी 100% जेन्युइन अपडेट्स। और दोस्तों अब अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर कि ज्वाइनिंग कब होगी। तो दोस्तों जैसा कि Delhi metro की तरफ से एक क्वेश्चन क्रिएट किया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जाम कब हो सकते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पर ज्वाइनिंग की बात आती है तो ज्वाइनिंग के लिए फ़िलहाल समय है, क्योंकि अभी सभी पोस्ट के रिजल्ट्स नहीं आए हैं और साथ ही साथ उनके स्कोर कार्ड्स भी जनरेट नहीं हुए हैं। तो ज्वाइनिंग के लिए फ़िलहाल आप सभी को वेट करना होगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दोस्तों जैसा कि Delhi metro ने कहा है, आप Official Website पर चेक करते रहिए। साथ ही साथ दोस्तों ये वीडियो यदि पसंद आता है, आपको हार्टली अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। वीडियो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें यदि हमारी जानकारी सही और अच्छी लगती हो तो। इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों CRA की एक्सपेक्टेड कट ऑफ, साथ ही साथ मेंटेनर इलेक्ट्रीशियन और इलेक्ट्रॉनिक्स की मेंटेनर एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो जो कि रिवाइज एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगा, उसकी वीडियो भी हम जल्दी पब्लिश करने वाले हैं। उनको देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।